दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ज़रूरी बातें बताने जा रहा हूँ। कई बार ऐसी सिचुएशन आती है, हम शॉक में चले जाते हैं, कोई बहुत बड़ा हादसा हो जाता है, अनएक्सपेक्टेड इवेंट हो जाता है, हम सोच भी नहीं सकते थे वो हो गया। अचानक से काम बंद हो गया, ऑफिस में आग लग गई, नौकरी से निकाल दिया गया, अचानक से सुबह ऑफिस पहुँचे, नौकरी से निकाल दिया, किसी इंसान की मृत्यु हो गई, कोई इंसान छोड़ के चला गया अचानक से। जब आपको लाइफ में कोई बहुत बड़ा शौक लगे, कोई बहुत बड़ा हादसा हो जाए, अगर आप ये चीजें करोगे तो आप उसको झेल के निश्चिंत ही आगे बढ़ जाओगे। दोस्तों, सबसे पहली चीज, कुछ भी जब बहुत बुरा हो जाए ना, आपको लगे कि इसके पार जीवन नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं फंस गया हूं, कुछ सेकंड के लिए आँखें बंद कर लो, एक सीन को इमेजिन करो, सोचो अचानक से आपका एक एक्सीडेंट हो गया, आप किसी व्हीकल में जा रहे हो, पैदल जा रहे हो, किसी व्हीकल ने आपको टक्कर मार दी, आपके व्हीकल को किसी ने टक्कर मार दी, बहुत बुरी तरह एक्सीडेंट हो गया, बहुत भयंकर चोटें पहुँची, अचानक से पता भी नहीं चला, एहसास भी नहीं हुआ, और आप समझ गए कि अब आपके पास चंद ही सेकंड बचे हैं, आप मरने वाले हो, कुछ नहीं बचा, खूनम खूनो सब खत्म होने वाला है, सिर्फ चंद सेकंड है एहसास करने के लिए अपनी लाइफ को आखिरी बार, फिर सब खत्म, दी एंड। सब रिश्ते नाते, प्यार मोहब्बत, टेंशन स्ट्रेस, जो कमाया जो खोया, सब खत्म, लाइफ खत्म। क्या उन पलों में ये जो स्ट्रेस आज है ये आपके सामने आएगा या ये बहुत बड़ा लगेगा? नहीं लगेगा। दोस्तों, अक्सर जीवन की वैल्यू लोगों को अपने आखिरी पलों में ही पता चलती है, ऐसा क्यों है? छोटे बड़े हादसे, परेशानियाँ आती रहती हैं, हम उन्हें इतना बड़ा बना लेते हैं, ये सोच लेते हैं पता नहीं वो क्या है, और खुद को बर्बाद कर लेते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, स्ट्रेस में चले जाते हैं, जबकि वो चीज हमारी लाइफ से बड़ी नहीं होती। एक बार ये सीन दिमाग में इमेजिन करना, बिल्कुल रियलिस्टिक तरीके से, बिल्कुल सच्चे मन से, सच्चे तरीके से इमेजिन करना, ये जो हादसा हुआ है, जो परेशानी आई है, ये छोटी लगने लगेगी, जीवन के आगे बहुत छोटी लगने लगेगी, और आपको लगेगा कि मैं इसके लिए परेशान हो रहा हूं, इसको इतनी बड़ी बना दिया, इससे तो मैं लड़ सकता हूं, अभी भी मेरे पास जीवन है, मैं सलामत हूं, मैं लड़ सकता हूं, जीत सकता हूं, बहुत कुछ कर सकता हूं, बहुत कुछ मेरे हाथ में है, अभी भी मैं मरा नहीं हूं। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा तरीका है, सिर्फ इमरजेंसी में यूज करना, और आपको बहुत काम आएगा। दोस्तों, आपने कछुआ देखा होगा, बड़े से बड़ा शिकारी क्रोकोडाइल भी आ गया, वो एकदम से अपने शेल के अंदर घुस जाएगा और वो शिकारी कितना ही खतरनाक क्यों ना हो, वो उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। दांत से किटकिट करके उस शेल पे और थोड़ी देर में चले जाएगा। दोस्तों, जानवरों से, जीवों से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन नहीं सीख पाते। दोस्तों, ऐसी आपकी लाइफ में कोई इमरजेंसी आई है, कोई बहुत बुरी चीज हो गई, किस्मत आपके शिकार पे निकल पड़ी है, जिंदगी आपके शिकार पे निकल पड़ी है, तो आप भी अपने शेल के अंदर घुस जाओ। शेल के अंदर घुसने का मतलब है अपने आप को सेफ करके उस सिचुएशन से छुप के उस वक्त को निकालना, जहां आप कुछ भी नहीं कर सकते। जहां आप कुछ कर सकते हो, लड़ सकते हो, वहां करो। जहां आपको लग रहा है कि अब मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मेरे हाथ में कुछ नहीं बचा, उस समय अपने शेल में घुस जाओ। आपका शेल है आपका जीवन, आपके जीवन के बेसिक्स, पेट भरना, जिंदा रहना, सोना, सुरक्षित रहना। बहुत बड़ा नुकसान हो गया, लोन भी थे, कुछ नहीं बचा, रीपेमेंट भी नहीं कर पा रहे, काम भी नहीं चल रहा, खर्चे भी हैं, सुसाइड करने का मन कर रहा है, भागने का मन कर रहा है, नहीं, ये सिर्फ बुरा वक्त है, ये टल जाएगा, सब कुछ सही हो जाएगा। मैंने खुद देखा है, बहुत से लोगों ने देखा है, आप देख लोगे। इस समय अपने शेल के अंदर छुप जाओ, सिर्फ ये सोचो कि मैं कुछ तो कर ही लूंगा, रोटी तो कमा ही लूंगा, परिवार का पेट भर दूंगा, बाकी सब चीजें धीरे-धीरे आ जाएंगी, कोई मुझे मार नहीं सकता, परेशान कोई कितना ही कर ले, मैं सह लूंगा, अपने शेल के अंदर छुप के उसको सह लूंगा, अपना गुजारा चलाते रहूंगा, अपने कर्म करते रहूंगा और ये वक्त बीत जाएगा, ये समय निकल जाएगा, मैं निश्चिंत ही आगे बढ़ जाऊंगा। ये जो वक्त मेरे शिकार पर निकला है, ये खाली हाथ लौट जाएगा और अच्छा वक्त आ जाएगा, अंधेरा छटेगा और सुबह निकलेगी। जितना बेसिक्स पे जाते जाओगे, सिर्फ सर्वाइवल मोड में आ जाओगे, बचने के मोड में आ जाओगे, इस समय बचना है, इस समय को निकालना है, उतना आपके लिए अच्छा होगा और वो वक्त निकल जाएगा। जितना परेशान होगे, स्ट्रेस में आ जाओगे, सब कुछ फेस करोगे, फेस करके उसको अपने दिल और दिमाग में बसा लोगे, लगेगा कि कुछ भी नहीं हो सकता, मैं खत्म हूं, तो सब कुछ खत्म हो ही जाएगा। ऑप्शन आपके हाथ में है।
दोस्तों, अक्सर लोग ना कहते हैं तुम मूर्ख हो, डम्ब हो, मजाक उड़ाते हैं लोगों का, जज करते हैं। मैं ये कहता हूं कि मुश्किल समय में आप मूर्ख बन जाओ, डम्ब बन जाओ, अपने दिमाग की खिड़की को, तालों को बंद कर लो, लॉक कर लो और किसी भी मूर्ख की बात ही शांति से जीवन को जियो। दिमाग को आपने सुन कर लेना है, शांत कर लेना है, कुछ नहीं, क्या होना है, जो होना हो जाएगा। सब एस्टिमेशन हटा दो, कैलकुलेशन हटा दो, स्टैट्स नीचे जा रहे हैं जाते रहे, कोई बात नहीं, एक्सेप्ट कर लो, जो होना है हो जाएगा, ये वक्त बीत जाएगा, अपने आप सही वक्त भी आ जाएगा, कुछ ना कुछ चमत्कार कर देगा वक्त। वक्त कभी रुकता नहीं है, जिंदगी कभी रुकती नहीं है, कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। ये वक्त मैंने काटना है, ओवर थिंकिंग करूंगा, सोचूंगा, नुकसान होगा, शांत मन से दिमाग को बंद करके सब टेंशनों को एक्सेप्ट करके ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, तुम मुझे छोड़ दो, मेरी नौकरी चली जाए, मेरा ये हो जाए, सब कुछ जो होना है हो जाएगा। मैं तो किसी गधे के माफिक आराम से शांति से जीता रहूंगा, चैन से जीता रहूंगा, हर पल में जीऊंगा, हर दिन को अलग तरीके से जीऊंगा, जो स्टिमुलाई आता रहेगा उस हिसाब से रिएक्ट करूंगा और ये वक्त अपने आप निकल जाएगा। एस्टिमेशंस कह रहे होंगे कि ये वक्त नहीं निकल पाएगा और बुरा हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता दोस्तों। मत जाओ किसी एस्टिमेशन पे, दिमाग को बंद कर लो, ठस कर लो, सोचना बंद कर दो, सिर्फ इस पल में सोचो। इस पल में आप क्या कर पा रहे हो, क्या देख पा रहे हो, क्या हो रहा है, उसके बारे में सोचो। शांत मन से अपने कर्म करते रहो, शांति से जीवन को जीते रहो। ये समंदर अपने आप पार हो जाएगा, आपको किनारा मिल जाएगा, सुख भी आ जाएंगे। जिंदगी सारे एस्टिमेशंस को फेल कर देती है, बहुत कुछ रैंडम हो जाता है, किस्मत भी अचानक से काम कर जाती है, संभावनाएं बदल जाती हैं, वक्त बदल जाता है, बशर्ते आप टिके रहो।